धार की साइबर क्राइम ब्रांच ने पुलिस कर्मी के यहां हुई चोरी का खुलासा कर एक आरोपी को गिरफतार कर लिया है जिसके अब्जिस सोने चानी के आभुशन सहेत नगदी जब्त कर पूछतां शुरू कर दी है धार में साइबर क्राइम ब्रांच और पुलिस ने मिलकर एक कुख्या चोर गिरू का परदा फाश कर एक आरूपी नासू भील को गिरफतार किया है जिसके पास से 54,600 रुपे सहेत 6 लाख रुपे के 10 तोला सोने के जेवराद भी बना मत किये है दरसल तीन दिन पहले धार के श्रीजी धाम कॉलोनी में एक सूने मकान से चोरी की वारदात हुई थी जिसकी परताल की दोरान साइबर क्राइम और पुलिस की टीम ने मुख्यूर की सूचना पर एक आरूपी नासू भील को गिरफतार किया जिसने अपने दो साथियों के साथ मिलकर वारदात करना कबूला है फिल्हाल पुलिस ने फरार दो अन्य आरोपियों की सरगर्मी से तलाश शुरू कर दी है स्रीजी धाम कलोनी में एक चोरी हुई थी इसमें एकसाइज सब इस्पेक्टर मुनेदे सिंग जादोन के यहाँ पे तो उनके द्वारा फाईयर दर्च कराए गई थी फाईयर दर्च करने के बाद से ही आधरनी एस्पी सर माइक टू सर के निर्देशन में टीम गठीत हुई और टीम पतास्री में लग गई इसके तारतम में हमें जब बहुत सारे जो पुराने चोर हैं के गतिविदियों को हमने अबजर्व किया तो क्राइम रंच की टीम को एक चीज पता चली कि टांडा का एक चोर है इसके थोड़ी गतिविदिया संदिक लग रही है यह साथ एक महने से यह जमानत पर भी था और इसके उपर पूर में भी 20 के लगभग चोरी के इसके उपर आरूप है तो इसको जब रिमन पे लिया गया तो शुरुवात में यह नानुकुर करता रहा इसके बाद जब कड़ाईसी से कुस्ताच की गई तो इसने चोरी सिवकार करी और इसने अपने दो अन्ने सांतियों की नाम भी बताये हैं जिनके नाम है सुरेश पिता रूप सिंग और रेचु पिता ग्यान सिंग इनकी उप पायल समय कुल 10 तोला अभूशन और नगदी 54,600 रुपे अभी तक जब किया है हमने जिसका कुल मस्रुका जो है 6,64,600 रुपे इस पूरी कारवाई में हमारी क्राइम बांच प्रभारी दिने शर्मा साब उनकी टीम में सब इंस्पेक्टर दीराज राठोर अमित मीना राम और विशेश रूप से हमारे टांडा एसो विजय वासकले और उनकी टीम इनका बहुत अच्छा काम रहा है और हमने बहुत तर घंटी के अंदर में से कुट ट्रेस करके लगभग माल जो एफाईर में है उसको हमने जबत किया है अभी दो आरोपी फ्रार है उनको भी कर लिया जाएगा धार से प्रतीक सिंग्राठोर की रिपोर्ट